जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों, आपके Result को लेकर के एक अच्छी खबर है, तो उसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले इस दीपावली की आपको और आपके पूरे परिवार को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं चाहता हूं कि ये दीपावली आप सभी के लिए एक खुशहाल दीपावली हो। तो इसके लिए क्या होना चाहिए कि आप सभी लोग अपने Result का इंतजार कर रहे हैं। और जिस तरीके से आप सभी लोग जानते हैं कि जो उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी हैं वो कुछ ऐसा काम करते हैं ताकि लोगों को थोड़ा सा आश्चर्य कर देते हैं। तो जहाँ तक मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से उन्होंने पहले भी कहा था कि आपका जो Result है वो 25 से लेकर के और 30 यानी कि अक्टूबर में ही आपका Result आ जाएगा लास्ट वीक में। और दीपावली भी है, अभी तक आपका Result नहीं आया है, लेकिन अभी आज और कल यानी दो दिन का टाइम अभी भी आपके लिए अक्टूबर में बचा हुआ है। तो जो संभावनाएं हैं वो ये जताई जा रही हैं कि आज यानी 30 तारीख को आपका जो Result है वो आ सकता है, कभी भी आ सकता है, हो सकता है दिन में 12 बजे आ जाए या इवनिंग टाइम पे आपका Result आ सकता है, लेकिन आज उसकी पूरी संभावना है कि आपका Result आ जाएगा। तो आप सभी लोग भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पे बने रहिएगा और जैसे ही आपका Result आएगा आपको वहाँ पर दिख जाएगा। और ये कैसे पता चल रहा है इसके लिए आप यहाँ पर एक न्यूज़ देख सकते हैं, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। इसमें भी यही कहा गया है कि आज आपके Result को आने की पूरी संभावना है। तो जिस तरीके से ये बात तय थी पहले से कि हाँ अक्टूबर के लास्ट वीक में आपका Result आएगा, अभी भी उसकी उम्मीद पूरी तरीके से जताई जा रही है। और जिस तरीके से ये न्यूज़ में भी ये बातें आ रही हैं, इसका मतलब है कि इनको कहीं ना कहीं से कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिली होगी आपके Result को लेकर के। और शायद जहाँ तक मुझे ऐसा लग रहा है वो यही है कि आप सभी को इस दीपावली के मौके पर एक अच्छी खबर देने के लिए शायद इस Result को दीपावली पे ही जारी किया जाएगा, ताकि जो भी बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे उनकी जो दीपावली होगी शायद जब वो ज्वाइन कर लेंगे तब भी उनको इतनी खुशी नहीं मिलेगी जितनी इस बार मिलेगी अपना नाम उस Result में देख करके। तो आप सभी लोग भर्ती बोर्ड की वेबसाइट को देखते रहिएगा और बेस्ट ऑफ लक। आप सभी लोगों ने, जितने भी लोगों ने बहुत अच्छी मेहनत करी, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करी है, आप सभी का नाम उस Result में ज़रूर आए और आपकी जो दिवाली है उसको आप बहुत ही हर्षोल्लास के साथ में मना सकें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और हाँ, पटाखों को फोड़ते समय थोड़ा सावधानी ज़रूर बरतिएगा ताकि किसी भी तरीके का कोई हादसा ना हो। बाकी एंजॉय करिए, हैप्पी दिवाली।